ओम हनुमते नमः। नमस्कार मित्रों, मैं अविरल त्रिवेदी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल नेति। मित्रों, विशेष श्रृंखला के अंतर्गत आजकल हम कुंडली में बनने वाले विभिन्न तरीके के योगों के बारे में चर्चा कर रहे हैं। उसी श्रृंखला में आज बात करते हैं सूर्य और चंद्र ग्रहण के योग से मिलने वाले ग्रहण योग के। ज्योतिष में अनेक योगों का वर्णन मिलता है, जो शुभ भी होते हैं और अशुभ भी होते हैं। व्यक्ति की कुंडली में कई योग बुरा प्रभाव दिखाते हैं। ग्रहण योग उन्हीं में से एक है। जीवन को कष्टमय कर देता है। यह ग्रहण योग अशुभ योगों में से एक है। जब किसी जन्मांग चक्र यानी लग्न कुंडली के द्वादश भावों में से किसी एक भाव में सूर्य या चंद्र के साथ राहु या केतु में से कोई एक ग्रह बैठा हो तो ग्रहण दोष बनता है। ग्रहण दोष जिस भाव में बनता है उस भाव से संबंधित परिणामों पर यह अशुभ प्रभाव डालता है। ग्रहण दोष मुख्यतः सूर्य या चंद्र के साथ राहु या केतु की उपस्थिति के कारण बनता है। ग्रहण दोष से पीड़ित जातक की सभी सामाजिक, आर्थिक और राजनैतिक गतिविधियां बाधित हो जाती हैं। व्यक्ति के किए गए समस्त कार्य बुरा फल देते हैं, अपयश देते हैं। व्यक्ति अकारण, अनजानी आशंकाओं और चिंताओं में घिरा रहता है। कुछ ज्योतिषीय उपाय ग्रहण दोष के प्रभाव को कम कर सकते हैं। मित्रों, यह ग्रहण दोष पूरी तरीके से नहीं जाता, परंतु इसके प्रभावों को बहुत हद तक कम किया जा सकता है। कुछ हम ज्योतिषीय उपाय भी कर सकते हैं, कुछ टोटके हम आजमा सकते हैं। ग्रहण दोष वाले जातकों को गुरु की सेवा करनी चाहिए। सूर्य के कारण ग्रहण दोष बना हो तो प्रतिदिन सूर्य को जल चढ़ाएं, आदित्य हृदय स्त्रोत का पाठ करें, रविवार को नमक का सेवन न करें और कन्याओं को लाल वस्त्र का दान करें। यदि चंद्र के कारण ग्रहण दोष बना हो तो श्वेत वस्त्र का दान करें। सोमवार को किसी कन्या को केसर मिश्रित खीर खिलाएं। महामृत्युंजय का जप करें। राहु और केतु की शांति के लिए शिव और हनुमान जी की आराधना करें, जप करें। महामृत्युंजय यंत्र, हनुमत यंत्र और राहु केतु के यंत्रों की विधिवत घर पर स्थापना करें और पूजा करें। इससे जो है ग्रहण दोष का निवारण हो जाता है। मित्रों, हमारे वीडियोज आपको कैसे लग रहे हैं? अगर अच्छे लग रहे हैं तो कृपया लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार। नमस्कार।